जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम। डिफेंस के लिए और स्पेशली आर्मी अग्निवीर के लिए हम यहाँ पर जीके और साइंस कवर कर रहे हैं। पीछे दस सालों में जो महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे गए हैं उनको हम यहाँ पर लेकर आए हैं। कमेंट बॉक्स में आप भी सही जवाब देने की कोशिश करेंगे और अपने दोस्तों के साथ को क्लास शेयर करेंगे। चलो, रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से संबंधित है। कामायनी के रचयिता हैं जयशंकर प्रसाद, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लगभग पाँच सात मिनट की ही क्लास रहेगी, ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बहुत ही फटाफट से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। मलयालम भाषा कौन से प्रदेश में बोली जाती है? मलयालम सभी को पता है आपको, केरल, बिल्कुल सही जवाब। भारत के प्रथम नोबल पुरस्कार प्राप्तकर्ता कौन है? प्रथम नोबल पुरस्कार प्राप्तकर्ता, बिल्कुल सही जवाब रविंद्रनाथ टैगोर। बोकारो औद्योगिक केंद्र किस राज्य में स्थित है? बोकारो ये है झारखंड में। भारतीय वैज्ञानिक हरगोविंद खुराना ने किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया? जल्दी से बताएंगे। बिल्कुल औषधि विज्ञान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रीहरिकोटा किस राज्य में स्थित है? श्रीहरिकोटा तो ये है आंध्र प्रदेश में। फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो जैसा कि मैंने बताया था, ये दस साल के पुराने प्रश्न लिए गए हैं जो कि एग्ज़ाम्स में पूछे गए हैं। तो ये प्रश्न भी पूछा गया था, अब 2022 की बात थी, तो ये यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका सही जवाब था सी, कतर दोहा में। ठीक है, इसके बाद में बीच में हालांकि कोरोना भी आया, तो ये उससे पहले जो है आर्मी के एग्ज़ाम में पूछा गया प्रश्न है, तो ये Original paper का प्रश्न यहाँ पे लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीपू सुल्तान शासक था कहाँ का? टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? मैसूर का। सरिस्का अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? सरिस्का अभ्यारण्य जल्दी से बताएंगे। बिल्कुल राजस्थान में। देखो, फीफा वर्ल्ड कप वाले प्रश्न से आपको क्या समझ में आता है कि करंट जीके का प्रश्न जो है आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, एक से दो प्रश्न ज़रूर आ सकते हैं। जैसे उस टाइम ये प्रश्न पूछा गया होगा 2022 से पहले, तो अब नेक्स्ट क्या खेल कौन सी जगह होने वाले हैं, कौन से विशेष खेल होने वाले हैं, कौन सी टीम विजेता रही है, कौन सी टीम उप विजेता रही है, कौन से विशेष खिलाड़ी की भूमिका अच्छे खेलों में रही है, ये सब प्रश्न आपको कवर करने हैं। इसके लिए आपको नोट्स भी प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, फर्स्ट कमेंट में भी। एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला Bachendri Pal, B option right है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से अप्रत्यक्ष कर है। अप्रत्यक्ष कर अकाउंटेंसी से, इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन लिया गया है, जल्दी से बताएंगे।
क्वेश्चन नंबर बारह, बिल्कुल सही जवाब। बिक्री कर, ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। अच्छे से चारों ऑप्शन देख के फिर जो है आपको सही उत्तर का चुनाव करना है। भारत में जायद की प्रमुख फसल कौन सी है? तरबूज, खरबूजा, ककड़ी बिल्कुल है। कद्दू, लौकी एवं तोरई भी है। टमाटर, खीरा एवं मूंग। ठीक है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग जाते हुए हम उत्तर सही करेंगे डी। ठीक है, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं कौन कौन लोग भाग लेते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में? जल्दी से बताएंगे। बिल्कुल, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य भी होते हैं, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य भी होते हैं और राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य भी होते हैं। ध्यान करें, मनोनीत सदस्य नहीं होते क्योंकि मनोनीत सदस्यों को स्वयं राष्ट्रपति ही मनोनीत करता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीके का लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद साइंस आएगी। आई ए ई ए का मुख्यालय कहाँ पर है? मुख्यालय, मुद्राएं, यहाँ से प्रश्न ज़रूर पूछे जाते हैं, इसको नोट करेंगे। तो वियना ऑस्ट्रिया में है। ठीक है, अब आपकी साइंस आ चुकी है। कौन सा युग्म सही नहीं है? यहाँ पे रोग का नाम दिया गया है, यहाँ पे प्रभावित पौधा दिया गया है। ठीक है, बंकी टॉप केला, साइट्रस केकर नींबू, मोजैक तंबाकू, खैरा कपास। तो ये भी सही है, मंकी टॉप केले में होता है, साइट्रस केकर नींबू में होता है, मोजैक तंबाकू में होता है। खैरा रोग जो है आपको पता होगा, जो स्टूडेंट्स गांव से आते हैं उनको ध्यान होगा इसके बारे में कि ये धान से संबंधित है और धान में जिंक की कमी से होता है, जिंक जेडन। ठीक है, तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन राइट हो जाता है क्योंकि आपको चुनना था कि कौन सा सही नहीं है। एक्स किरणों की खोज किसने की? एक्सरे किरणों की खोज किसने की थी? रॉन्टजन ने, बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ये भी पूछा गया है कि फ्लेमिंग ने किसकी खोज की थी, एडवर्ड जेनर ने किसकी खोज की थी, आपको बताया हुआ है। एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज की थी और फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, वातावरण की हवा में नाइट्रोजन की मात्रा है, नाइट्रोजन की मात्रा लगभग 73%। ठीक है, सी ऑप्शन क्या करते हैं हम, राइट करते हैं। मनुष्य में खून की कमी किस विटामिन की अल्पता से होती है? खून की कमी, तो यहाँ पे विटामिन बी की कमी से। ठीक है, विटामिन बी की कमी से। खून की कमी से होने वाला रोग भी पूछा जा चुका है, उस रोग का नाम क्या है? एनीमिया। ठीक है, क्या नाम है? एनीमिया, नोट कर लेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, निम्न में से कौन सा पदार्थ लाल रुधिर कणिकाओं में पाया जाता है? आरबीसी में, लाल रुधिर कणिकाएँ आरबीसी में कौन सा पदार्थ पाया जाता है? जल्दी से जवाब देंगे। बिल्कुल सही जवाब हीमोग्लोबिन, ये ऑप्शन हो जाएगा। इसी कारण जो है ब्लड का कलर जो है लाल होता है। कार्बन क्या है? कार्बन क्या है? तो ये एक अधातु है, नॉन मेटल, आपको ध्यान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी स्वस्थ मनुष्य के शरीर का सामान्य तापमान होता है? स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान जल्दी से बता देंगे। बिल्कुल सही जवाब सेल्सियस में, ध्यान देंगे ये सब क्या है, सेल्सियस में पूछा है, ऑप्शन फ़ारेनहाइट में नहीं है तो सेल्सियस में सैंतीस डिग्री सेल्सियस के अराउंड, ठीक है। फ़ारेनहाइट में कितना होता है कमेंट करके बताएंगे, फ़ारेनहाइट में तो आपको पता ही होगा। कौन से नेत्र दोष के कारण ऊर्ध्वाधर एवं क्षैतिज रेखाओं में, ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज रेखाओं में जो है अंतर नहीं किया जा सकता? जल्दी से बताओ। पता नहीं चलता कौन सी रेखाएं जो है हॉरिजॉन्टल है, कौन सी जो है परपेंडिकुलर है, बताइए जल्दी से। बिल्कुल सही जवाब अबिंदुकता, सी ऑप्शन राइट है। रेडियो एक्टिव तत्व कौन सी किरणें उत्सर्जित करता है? अल्फा किरणें भी करता है, बीटा भी, गामा भी, तो डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। असुमेलित को छांटना है वापस से, यहाँ पे तत्व है और यहाँ पे तत्व का प्रतीक चिन्ह है। सोडियम का प्रतीक चिन्ह एन होता है, ये क्वेश्चन आ चुका है। पोटेशियम वाला क्वेश्चन भी आ चुका है, इसका प्रतीक चिन्ह के होता है। फास्फोरस का पी होता है, बट आयरन का आई नहीं होता। आयरन का प्रतीक चिन्ह क्या होता है? एफ होता है, ध्यान रखेंगे। और ये भी आर्मी में पूछा जा चुका है, तो उनको अलग अलग भी याद रखेंगे आप। यूरेनियम में न्यूट्रॉनों की संख्या है 92 यू टू थ्री फाइव. जल्दी से बताओ न्यूट्रॉनों की संख्या इसमें कितनी है? 143। डी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूट्रॉन की खोज किसने की? न्यूट्रॉन की खोज जल्दी से बताएंगे, जेम्स चैडविक ने। कमेंट बॉक्स में बताएं इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की खोज किसने की? इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की खोज किसने की? जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। मानव शरीर का सबसे कठोर भाग है, सबसे कठोर भाग इनेमल है जो कि दांत का भाग है। न्यूटन का प्रथम नियम कहलाता है, न्यूटन का प्रथम नियम जड़त्व का नियम कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में अशुद्ध रक्त कहाँ बहता है? अशुद्ध रक्त ध्यान करेंगे, अशुद्ध रक्त जिसमें ऑक्सीजन नहीं होती है, ठीक है। अशुद्ध रक्त कहाँ बहता है? शीरा में। ए ऑप्शन को क्या कर देंगे? राइट कर देंगे, ठीक है।
अगर आपको मैथ्स और रीजनिंग भी पढ़नी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। थैंक यू सो मच. जय हिंद, जय भारत। आर्मी अग्निवीर की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स फ्री नोट्स, पीडीएफ और टेस्ट के लिए Taruna Rathore के व्हाट्सएप चैनल को और Telegram group को ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही हमारे Youtube Channel से जुड़ें, यहाँ पर फ्री क्लासेस आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। साथ ही अगर आपको और अच्छी तैयारी करनी है तो आप Amazon और Flipkart पे तरुणा आर्मी बुक लिखकर सर्च कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक से आप किताबें खरीद कर अपने घर मंगवा सकते हैं और पेमेंट भी किताब जब घर पहुंच जाए तब आप कर सकते हैं। थैंक यू सो मच. जय हिंद, जय भारत।